जेरम घाटी हमले की घटना को दो दिन बाद दर्श वर्ष पूरे हो जाएंगे मुखे मंत्री भुपेश बगहन ने जेरम घाटी हमले की घटना को लेकर भाजपा की बयान बाजी पर बड़ा हमला बोलते हुए कहा की भाजपाई निरलज है यह घटना हमारे लिए भावना का विशय है बतादे कि 25 मैं 2013 के शाम को हुए इस हमले में 32 लोग अपनी जान गवा बेठा थे यह देश के इतिहास का दूसरा सबसे बड़ा माववदी हमला था हमले में जान गवाने वाले जादातर 36 गर्ड कॉंग्रिस के शिर्ष नेता थे जिनके स्मितिया ही आज सब के बीच बाकी रह गई है यह हमला बस्तर जिले के दरभा इलाके के जीरम घाटी में कॉंग्रिस के परिवर्टन यात्रा पर हुआ था उससे दो-तीन सवाल है कि वहां से रोड ओटनिंग पार्टी हटाया क्यों गया था क्यों नहीं था दूसरा पूछ पूछ की क्यों पटेल कौन है दिनेज पटेल कौन है कर्मा कौन है बंटी कर्मा कौन है यह पूछ पूछ के नकसली मारत कभी आज तक के नकसली ऐसा किये हैं और फिर जब इंचार वजे के घटना थी उसो रक्षट क्यों नहीं दिये तो बहुत सारे 3-4 सवाल हैं और फिर NIA की कोट ने इनाईयों को कहा कि जो नक्सली सरेंडर हुए हैं तेलंगाना में उसका बयान लिया जाए इनाईयों क्यों उसे पूछता ची आज तक कि अगर उस जेज का ट्रांसफर करा दिया गया उसके घर में सुदली बंफे का गया उसको डराय धमका गया तुमाम मीडिया में ये खबरें थी तो इस पॉस्ट है कि भारती जनता पार्टी दबाना चाहते चुपाना चाहते इतनी बड़ी घटना और उसको अब ये उटपटांग बयान दे रहे हैं निरला जी इनों को सर्म भी नहीं आती इतने लोग जान चली गई जवानों के हमार कारे लिए भावनात्माक मामला है और सबकुनी मंतर में जाता है उसमें क्या है और उसाओ जी अत्रिक्त चाहते हैं तो अत्रिक्त भेज देंगे उसके बास दो कार्ड भेज देंगे